Good morning all of you, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल SCIENCE DEEWANE में। तो कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे। तो जैसा कि आपके पास में चल रहा था बुक फेस्ट की आपकी थर्ड यूनिट चल रही थी, जो थी आपके पास में chemical kinetics या रासायनिक बलगतिकी। इसमें हमने कल पढ़ा था आपके पास में, थोड़ा सा एक बार हम क्विक रिवीजन कर लेते हैं फटाफट से। तो आपने पढ़ा था यहाँ पे एक दो इंपॉर्टेंट नियम थे, आपको बताया था। एक था द्रव्य-, द्रव्यानुपाती नियम था, एक दूसरा था आपके पास में वेग नियम। अगर किसी को याद आ रहा होगा, है ना, जब हम क्वेश्चन सॉल्व कर रहे थे तो मैंने आपको उसमें कुछ एक दो चार, दो चार क्वेश्चन कराए थे, है ना। एक में मैंने पूछा था आपको कि कैसे निकालेंगे हम यहाँ पे आपके पास में कोई आपके पास में रिएक्शन दी होगी, केमिकल रिएक्शन, उससे हमने क्या निकालनी थी, आणविकता सॉरी द्रव्यमानुपाती का नियम से हमने क्या निकालना था, वहां पे आपके पास में दर निकालनी थी। दूसरा आपके पास में वेग नियम से भी था। अगर किसी को याद आ रहा है तो एक बार पहले तो हम फटाफट से रिविजन कर लेते हैं, है ना। मैंने लिखवाया था आपको, एक था आपके पास में एक समीकरण थी कोई, ठीक है। तो समीकरण क्या हो गया यहाँ पे आपके पास में एन वन, ठीक है, और यहाँ पे आपका A plus N two B plus N three C, और यहाँ पे आपको गिव्स प्रोडक्ट एक प्राप्त हो रहा था, है ना। और यहाँ पे आपके पास में क्या हो रहा था, अगर हम द्रव्यानुपाती नियम से क्या निकाल रहे थे, रेट निकाल रहे थे, तो यहाँ पे आपके पास में क्या लिखते थे आप, द्रव्यानुपाती नियमानुसार, नियमानुसार। तो यहाँ पे आपके पास में क्या होता था, जो रेट होता था, है ना, जो रेट होता था वो समानुपाती होता था आपके पास में किसके, जो रेट होता था, रेट समानुपाती होता था किसके आपके पास में, द्रव्यानुपाती नियम, नियम में क्या होता था याद करो, उसमें सैद्धांतिक वैल्यू आती थी आपके पास में, जबकि जो वेग नियम था उसमें कैसी वैल्यू आती थी, प्रायोगिक आती थी, है ना। जो हम लैब द्वारा हम क्या करते थे, जिस वैल्यू को हम निकालते हैं वो प्रायोगिक हो गया। सैद्धांतिक मैंने आपको बता रखा है जो पहले से ही जिनका वैल्यू, जिनका मान चेंज नहीं होता है ना। सैद्धांतिक मतलब अगर हमने, अ, एक्सपेरिमेंट से एक बार निकाल दी वैल्यू, तो वो अगर आप उसे दस बार उसका एक्सपेरिमेंट करो तो वो वैल्यू सेम आएगी, वो होता है सैद्धांतिक, है ना। और प्रायोगिक में थोड़ा बहुत डिफरेंस आता रहता है, डिफरेंस आता रहता है इसमें, क्लियर। तो यहाँ पे आपके पास में रेट में क्या आ जाता था, रेट समानुपाती होता था आपके पास में ए, इनके जो मल्टीपल होते थे, है ना, जो आपके पास में जो, अ, अभिकारक होते हैं उनके जो मल्टीपल हो जाते हैं वो घातांक में आ जाते हैं, घातांक यहाँ पे पावर में आ जाएगा। फिर ये होता था आपके पास में plus B N two plus C N three. Clear है भाई सभी को इतनी बात, है ना। कुछ इस तरीके से ये क्या हो जाता था आपके पास में द्रव्यानुपाती नियम होता था। द्रव्यानुपाती नियम से हम क्या निकालते थे कि जो हमारे पास में रेट होता है वो समानुपाती होता है अभिकारकों के घातांकों के प्रायोगिक मान में, प्रायोगिक नहीं सॉरी सैद्धांतिक। तो यहाँ पे जो आपके पास में एन वन, एन टू और एन थ्री होता था, ये क्या होता थे, ये क्या होते थे आपके पास में घातांकों का सैद्धांतिक मान होता था, है ना। क्या होता था ये आपके पास में घातांक, घातांकों का सैद्धांतिक मान होता था। और जब हम क्या निकालते थे आपके पास में वेग नियम से निकालते थे, वेग।
नियमानुसार, और आपने ये भी पढ़ा होगा कि आपके पास में जो द्रव्यानुपाती नियम है और जो वेग नियम है दोनों ही क्या हो सकते हैं, दोनों का जो मान है वो एक जैसे भी आ सकता है। अभी हम निकालेंगे उसको भी देखेंगे, है ना। अभी आप आण्विकता और कोटि पढ़ोगे तो उससे इसको ज्यादा अच्छे से क्लियर हो जाएगा, है ना, कि किस प्रकार से आपके पास में द्रव्यानुपाती नियम, द्रव्यानुपाती और जो वेग है ये दोनों कभी कभार सेम भी होते हैं और कभी कभार ये क्या होते हैं, इनमें डिफरेंस भी होता है, अंतर रहता है इनमें, ठीक है। तो वेग नियम से आपका क्या हो जाता था, यहाँ पे आपका ये यहाँ पे आपके पास में पहले तो इक्वेशन लिख लो, इक्वेशन थी आपके पास में, चलो इसको हम थोड़ा सा यहाँ से हटा के पहले इक्वेशन लिख लेते हैं। तो इक्वेशन होती थी आपके पास में, ये है आपके पास में P और यहाँ पे A, A ठीक है, A1 नहीं, P A प्लस आपके पास में क्या होता था, P Q B plus R C, ठीक है। और ये भी क्या होता था आपके पास में, प्रोडक्ट होता था। ये होते थे आपके पास में क्या होते थे, जो आपके पास में पी क्यू आर है, ये क्या है, घातांकों का प्रायोगिक मान है, है ना। आपके पास में अगर हम इसे रेट के उसमें लिखेंगे तो क्या होगा, इस किस प्रकार से लिखेंगे, ये हो जाएगा आपके पास में रेट समानुपाती, है ना। फिर क्या आ जाएगा आपके पास में, एज इट इज यही आएगा, यहाँ पे क्या आ जाएगा केवल पी क्यू, और यहाँ पे आपके पास में क्या आ जाएगा, यहाँ पे आपका बी आ जाएगा, बी और यहाँ पे क्यू, अब प्लस में आपका सी, और ये क्या आ जाएगा, आर आ जाएगा। याद आ रहा है किसी को ये क्या होता था आपके पास में, ये द्रव्यानुपाती था और ये क्या था आपके, आ, ये क्या था आपके पास में, सॉरी प्लस नहीं डॉट आता है ना आपके पास में, ये क्या था, वेग था, है ना। ये क्या था आपके पास में, वेग था। तो जहां जहां पे प्लस है वहां वहां पे डॉट लिख देना, N two dot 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 मतलब ये मल्टीपल थे, मल्टीप्लाई होते थे इनके ना, गुणा होता था आपके पास में, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास में अब, अब वहां पे एक चीज देखो, तो हम क्या करते हैं, अगर आपने बहुत सारे जैसे हेनरी का नियम पढ़ा होगा, है ना, या राउल्ट का नियम पढ़ा होगा, तो वहां पे आपने देखा होगा जब समानुपाती का सिंबल आता था तो हम उन समानुपाती के सिंबल को हटाते हैं, है ना, तो वहां पे एक नियतांक आता है, याद आ रहा है भाई। जैसे आपके पास में क्या होता था कि हेनरी का नियम अगर हम याद करें तो क्या होता था, स्थिर ताप पर किस, आ, किसी आपके पास में कोई प्रोडक्ट सॉरी पदार्थ है, है ना, या आपके पास में क्या है, कोई विलायक विलयन है, तो उसका क्या होता था, जो द्रव्यमान होता था वो उसके उसमें उपस्थित साम्य अवस्था दाब के समानुपाती होता था। तो क्या होता था, m समानुपाती होता था P, फिर वहां पे हम समानुपाती का सिंबल हटाते थे तो तब क्या लगता था, एक कांस्टेंट लगता था, जिसे हम क्या बोलते थे, हेनरी नियतांक बोलते थे, के एच लगता था, है ना। तो इसी तरीके से जब हम यहाँ से समानुपाती का सिंबल हटाएंगे तो यहाँ पे एक कांस्टेंट लगेगा, क्लियर है। तो उस कांस्टेंट को क्या बोलते हैं हम, वेग नियतांक बोलते हैं। क्या बोलते हैं, वेग नियतांक। अभी आप उसकी विशेषताएं पढ़ोगे कि वेग नियतांक की क्या विशेषता होती है। फिलहाल आपने इतना याद रखना है कि आपके पास में जो द्रव्यानुपाती नियम होता है, ये क्या होता है आपके पास में कि आपका जो प्रायोग घातांकों के प्रायोगिक मान है ना, इसमें आपके पास में क्या होते हैं, सॉरी घातांकों के सैद्धांतिक मान किसमें होते हैं, द्रव्यानुपाती नियम में होते हैं। तो यहाँ पे लिख देना आप N one comma N two N three, ठीक है। ये क्या है आपके पास में घातांकों के, घातांकों के सैद्धांतिक मान, ठीक है। ये क्या है आपके पास में घातांकों के क्या है, सैद्धांतिक मान है। और ये क्या था आपके पास में जो पी क्यू आर है, पी क्यू आर, ठीक है, जो आपके पास में क्या है पी क्यू आर है, P comma Q comma R, ये क्या है आपके पास में घातांकों का क्या है प्रायोगिक मान है। क्या है ये आपके पास में प्रायोगिक मान, प्रायोगिक मान है। क्लियर है भाई सभी को, है ना। क्या होता था आपके पास में द्रव्यानुपाती नियम क्या हो, होते हैं आपके पास में कि आपका क्या होता है कि जो आपके पास में वैल्यू होती है, अभिकारक होते हैं, उनके क्या होते हैं जो घातांक होते हैं उनके प्रायोगिक मान होते हैं, ठीक है। जबकि आपके पास में जो वेग नियम है इसमें सॉरी आपके पास में द्रव्यानुपाती में क्या आता है, सैद्धांतिक आता है, और जो आपका वेग है इसमें प्रायोगिक। थोड़ा सा मेरे को बोलने में कभी कभार मैं इसको प्रायोगिक बोल रही हूँ तो समझ लेना, ठीक है। तो द्रव्यानुपाती में याद रखना क्या हो रहा है आपके पास में सैद्धांतिक मान है, ठीक है। द्रव्यानुपाती में क्या है सैद्धांतिक है, और जो वेग है उसमें क्या है प्रायोगिक मान है। क्लियर है भाई सभी को इतनी बात, ये हमने कल पढ़ लिया था। अब हम आगे देखते हैं हमारे पास में अब क्या है यहाँ पे आपके पास में, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन है कि रासायनिक अभिक्रिया की आणविकता तथा कोटि से क्या अभिप्राय है, उदाहरण सहित समझाइए। अभी आप इसमें अभिक्रिया की कोटियां पढ़ोगे, है ना, जिसमें आप पढ़ोगे first degree reaction of first degree, है ना, कि अभिक्रिया की प्रथम कोटि, अभिक्रिया की शून्य कोटि, अभिक्रिया की द्वितीय कोटि या अभिक्रिया की प्रभाजी कोटि, ये सब आप आगे पढ़ोगे, फिलहाल हम छोड़ देते हैं। पहले हम ये पढ़ लेते हैं कि कोटि क्या होता है और आणविकता क्या होता है ना, क्या होता है आपके पास में मोलिकुलरिटी ऑफ रिएक्शन, ठीक है, अभिक्रिया की आणविकता, ठीक है। तो क्या है आपके पास में कि किसी रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले कुल अभिकारकों के अणुओं की संख्या को उस अभिक्रिया की क्या कहते हैं, आणविकता कहते हैं। क्या बोला जा रहा है आपके पास में कि कोई आपके पास में रासायनिक अभिक्रिया है, उस अभिक्रिया में जो अभिकारक भाग ले रहे हैं उनके अणुओं की संख्या, इसको हम अच्छे से यहाँ पे एक उदाहरण के थ्रू समझ लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम एग्जाम्पल लेते हैं। आपने यहाँ पे क्या करना है, पहले अभिक्रिया की आणविकता लिखनी है, फिर यहाँ पे आप क्या लिखोगे, यहाँ पे एग्जाम्पल लिख देना, ठीक है। यहाँ पे उस, उसी के बाद एग्जाम्पल लिख देना, फिर अभिक्रिया की कोटि को बाद में लिख देना। तो मैं यहाँ पे एग्जाम्पल लिख रही हूँ, तो क्या आ जाएगा, अभिक्रिया की क्या लिखोगे आप? अभिक्रिया की आण्विकता, आण्विकता, ठीक है, लिख लेना भाई। और यहाँ पे आप क्या, हम इसके क्या देख रहे हैं, यहाँ पे एग्जांपल देख रहे हैं। एक एग्जांपल लिया मैंने यहाँ पे, पहले मैंने एक रिएक्शन ली यहाँ पे, ठीक है, पहले मैंने यहाँ पे क्या ले ली, एक रिएक्शन ले ली। रिएक्शन ली मैंने आपके पास में ए जी एन ओ थ्री, ये क्या है आपके पास में सिल्वर नाइट्रेट, ठीक है, ए जी एन ओ थ्री क्या है आपके पास में सिल्वर नाइट्रेट, ठीक है। इसकी क्रिया कराई मैंने एन ए सी एल के साथ में, सॉल्ट के साथ में क्रिया कराई, ठीक। तो यहाँ पे फिलहाल आपने रिएक्शन को नहीं समझना है, ठीक है, रिएक्शन को नहीं समझना है कि यहाँ पे रिएक्शन कैसे प्राप्त हुई। वैसे मैंने ये बता रखी है, रिएक्शन भी करवा रखी है। फिलहाल आपने क्या समझना है, देखो यहाँ से आपके पास में NaCl का ये बॉन्ड टूटता है, क्लोरीन किसके साथ में जुड़ जाता है आपके पास में Ag के साथ में, और जो Na है वो NO3 के साथ में जुड़ जाता है। तो ये होता है आपके पास में Na NO3 प्लस आपका क्या हो जाता है AgCl। क्लियर है। सोडियम नाइट्रेट तथा आपको क्या प्राप्त होता है, सिल्वर क्लोराइड आपको क्या होता है यहाँ पे प्राप्त होता है। अब यहाँ पे आप देखोगे कि यहाँ पे आप पढ़ो परिभाषा को, अभिक्रिया की आणविकता की परिभाषा को, है ना। देखो अगर मैं आपको जैसे ये डेफिनेशन है इस सिंपल करा देती है ना, नहीं आता समझ में कि क्या कहा जा रहा है यहाँ पे। आप देखो डेफिनेशन हम दोबारा पढ़ते हैं, क्या बोला है कि किसी रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले कुल अभिकारक, देखो कुल अभिकारक कितने हैं यहाँ पे, दो है, है ना, उनके अणुओं की संख्या को, अब देखो यहाँ पे आपके पास में जो अभिकारक है इनके अणुओं की संख्या यहाँ पे क्या है आपके पास में एक है, है ना। AgNO3 के कितने मॉलिक्यूल है, एक ही तो है, तो एक आएगा। और जो NaCl है इसके कितने मॉलिक्यूल है, एक है। तो यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं इसको, वैसे देखो एक को लिखा नहीं जाता है ना, क्योंकि देखो अगर किसी भी नंबर को आप एक से मल्टीपल मल्टीप्लाई करोगे तो उतना ही आएगा, इसलिए हम उसको छोड़ देते हैं। तो यहाँ पे आपके पास में वन आ गया, किसकी AgNO3 के अणुओं की संख्या आपके पास में कितने होंगे, कितने मॉलिक्यूल है यहाँ पे आपके पास में सिल्वर नाइट्रेट के, एक है। इसे एज इट इज आपके पास में जो NaCl है इसके कितने मॉलिक्यूल है, एक ही है, है ना। तो इसने क्या बोला कि अणुओं की संख्या टोटल जो कुल, या आप क्या बोल सकते हो अभी अभिकारक के मॉलिक्यूल अणुओं के योग को क्या बोलते हैं, अभिक्रिया की आणविकता कहते हैं। अब आप इसको किससे डिनोट करोगे, आणविकता है जो होती है उसे हम इस, एम से डिनोट करते हैं। किससे डिनोट करते हैं आपके पास में, एम से डिनोट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे लिख देना आप, क्या लिखोगे, एम से लिख देना भाई, अच्छे से लिखोगे, क्या लिखोगे आप यहाँ पे, चलो यहाँ पे मैं भी लिख देती हूँ, क्या लिखोगे कि आपके पास में अभिक्रिया की, अभिक्रिया की आणविकता को एम से प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, किससे प्रदर्शित करते हैं? एम से प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, किससे प्रदर्शित करते हैं आपके पास में? अभिक्रिया की आणविकता को हम किससे प्रदर्शित करते हैं? एम से प्रदर्शित करते हैं। दूसरी चीज आप क्या कर सकते हो यहाँ पे, एक तो आप सिंपल से लिख सकते हो, ठीक है, AgNO3 plus, ठीक है। अब यहाँ पे दूसरा आप क्या कर सकते हो, सिंपल लिख दो, आप क्या लिखोगे यहाँ पे, m इक्वल्स टू आपका क्या हो जाएगा वन प्लस वन, ये हो जाएगी इसकी जो आणविकता की कोटि होगी इस समीकरण की वो दो हो जाएगी। ठीक है, दूसरा क्या तरीका है, ये आपके पास में रिएक्शन है, है ना। अब आपको इसको किस में चेंज करना है, वेग नियम में चेंज करना है, है ना। किस में चेंज करोगे आप, वेग नियम में चेंज करोगे, तो किस प्रकार से आएगा आपके पास में, तो याद करो क्या होता था आपके पास में, रेट समानुपाती होता था, है ना। रेट क्या होता था आपके पास में, समानुपाती होता था। फिर क्या आ जाएगा यहाँ पे आपके पास में AgNO3, ठीक है, और यहाँ पे आपके पास में क्या आ जाएगा, डॉट क्या आ जाएगा आपके पास में, ये आ जाएगा NaCl। क्लियर है भाई सभी को इतनी बात, है ना। क्या आ जाता था, याद आ रहा है आपको पा, पास में क्या होता था, रेट, फिर आपका क्या हो जाता था यहाँ पे ए, ए की पावर पी, यहाँ पे आपका बी, बी की पावर आपके पास में क्या आ जाता था, क्यू आ जाता था। तो आप देखोगे यहाँ पे आपके पास में जो पी क्यू है वो कितना है यहाँ पे आपके पास में, वो है वन, है ना। वो कितना है आपके पास में यहाँ पे आपका कितना है, एक है। तो क्या करोगे आप यहाँ पे आणविकता के लिए आपके पास में क्या आ जाएगा, वन प्लस वन कितना आ जाएगा आणविकता के लिए आपके आ जाएगा ये टू आ जाएगा। क्लियर है बस सभी को इतनी बात, ठीक है। यहाँ पे आणविकता के लिए आप कौन सा नियम लगाओगे, द्रव्यानुपाती का लगाओगे, है ना। आणविकता के लिए द्रव्यानुपाती नियम लगाओगे, तो द्रव्यानुपाती नियम भी यही होता है आपके पास में, रेट समानुपाती होता है AgNO3, और यहाँ पे आप वन लिख देना, ठीक है, और यहाँ पे भी आप क्या लिख देना, वन लिख देना, क्योंकि इसके जो मल्टीपल होते थे वो कहाँ आ जाते थे आपके पास में, घातांक में आ जाते थे। याद आ रहा है भाई, है ना। तो आणविकता के लिए क्या करोगे आप, द्रव्यानुपाती नियम लगाओगे। अगर यहाँ पे आप वेग नियम लगाओगे तो यहाँ पे देखो वेग नियम में क्या होता था आपके पास में, कि इसकी जो आपके पास में क्या है, यहाँ पे आप देखोगे तो इनके क्या होते थे, जो आपके पास में प्रायोगिक मान होते थे, प्रायोगिक मान क्या हो जाते थे इनके घातांकों के क्या होते थे, घातांक में होते थे, है ना। तो यहाँ पे आपके पास में क्या हो जाता था, फिर यहाँ पे क्या आ जाएगा AgNO3, यहाँ पे उसकी पावर जीरो, फिर क्या आ जाएगा NaCl, उसकी पावर जीरो आ जाएगी। क्लियर है। तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे, ये तो खैर किसके लिए है, इसमें नियम क्या कौन सा लग रहा है आपके पास में, द्रव्यानुपाती। तो यहाँ पे लिख देना द्रव्यानुपाती।
नियमानुसार, इसको ऊपर लिख देना भाई, इस, यहाँ पे स्पेस कम था तो मैंने यहाँ लिख दिया, ठीक है, तो ये लिख देना, क्लियर है। द्रव्यानुपाती नियमानुसार तो ऐसे हो रहा है, लेकिन वेग नियम से करेंगे तब देखते हैं कैसे होता है। फिलहाल आपको आणविकता की कोटि समझ में आ गई, क्लियर है भाई सभी को आणविकता की कोटि क्या है आपके पास में यहाँ पे। तो क्या है कि किसी रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले कुल अभिकारकों के अणुओं की संख्या अभिक्रिया की क्या कहलाती है, आणविकता कहलाती है। दूसरी चीज, आणविकता को हम एम से प्रदर्शित करते हैं। एग्जाम्पल हमने क्या देखा यहाँ पे AgNO3 plus NaCl और NaNO3 में और प्लस क्या आ गया AgCl, एक एक मॉलिक्यूल है तो वन प्लस वन कितना आ गया टू। आणविकता की कोटि, सॉरी आणविकता कितना हो गया यहाँ पे आपके पास में, अभिक्रिया की आणविकता वो हो गई दो, है ना, क्लियर है। दूसरी चीज हम यहाँ पे आपके पास में एक और देखते हैं, एक और एग्जाम्पल देखते हैं तो ज्यादा अच्छे से क्लियर हो जाएगा, है ना। दूसरा लेते हैं हम N2, किसका लिया मैंने N2 plus, दूसरा लिया मैंने यहाँ पे थ्री एन एच टू, ये होता है आपके पास में टू एन एच थ्री, है ना। अमोनिया, जब आप क्या कराते हो नाइट्रोजन और हाइड्रोजन की क्रिया कराते हो तो क्या प्राप्त होता है आपको, अमोनिया प्राप्त होता है ना। क्लियर है भाई सभी को इतनी बात। और ये एक मंद गति आपके पास में रिएक्शन है, और जब हम इसमें आयरन मिला देते हैं, अगर आयरन मिला देते हैं तभी आपके पास में क्या हो जाता था, ये तीव्र गति में, याद आ रहा है आपके पास में उत्प्रेरक का कार्य, उत्प्रेरक का कार्य होता था ना यहाँ पे, वो भी हमने पढ़ा था अभिक्रिया के वेग में, है ना। अभी उत्प्रेरक वाला क्या था आपके पास में, उत्प्रेरक क्या था, अभिक्रिया के वेग को प्रभावित करने वाले कारक थे। तो जो उत्प्रेरक होता है वो रासायनिक अभिक्रिया के वेग को घटा भी सकता है और बढ़ा भी सकता है, ठीक है। फिलहाल हम उसको छोड़ देते हैं। तो इसका हम आणविकता, पहले हम इसे किस रूप में लिखेंगे, पहले आप लिखोगे द्रव्यानुपाती नियमानुसार, ठीक है। किस प्रकार से लिखोगे, ये हो जाएगा आपके पास में रेट समानुपाती, फिर क्या आएगा आपके पास में रेट समानुपाती, और फिर आ जाएगा आपका एन टू वन डॉट आपके पास में क्या आ जाएगा एन एच थ्री, ठीक है, सॉरी एच टू, और यहाँ पे इसके में कितना जुड़ जाएगा आपका थ्री। क्लियर है भाई, यही तो होगा द्रव्यानुपाती नियमानुसार, ये यही होगा। अब इसको देखो आप क्या लिखोगे यहाँ पे आपके पास में, तो यहाँ पे अगर आप m देखो तो m कितना आ रहा है आपके पास में वन प्लस थ्री, है ना। क्या आ रहा है आपके पास में, घातांकों को योग को हम क्या बोलते हैं, आणविकता, है ना। अभिक्रिया की आणविकता क्या होती है आपके पास में, घातांकों का योग होता है। तो यहाँ पे आपके पास में कितना निकलता है, आणविकता चार निकल के आ गया। क्लियर है, कोटि को पढ़ते हैं, ठीक है। अब तो आप समझ गए होंगे ना आणविकता क्या है आपके पास में। कोटि क्या है कि किसी रासायनिक अभिक्रिया में किसी रासायनिक अभिक्रिया में वेग नियम में अभिकारकों के मोलर सांद्रण के घातांकों के योग को उस अभिक्रिया की क्या कहते हैं, कोटि कहते हैं। ठीक है, क्या बोला है यहाँ पे आपके पास में कि किसी रासायनिक अभिक्रिया में वेग नियम के, अब आपने वेग नियम याद है क्या, याद हो गया आपको वेग नियम, है ना। क्या होता है आपके पास में प्रायोगिक घातांकों के प्रायोगिक मान, है ना। अब यहाँ पे क्या है कि किसी रासायनिक अभिक्रिया में वेग नियम में अभिकारकों के मोलर सांद्रण के घातांकों के योग को उस अभिक्रिया की क्या कहते हैं, कोटि कहते हैं। इसीलिए आपको द्रव्यानुपाती नियम और वेग नियम पहले ही एक्सप्लेन अच्छे से करा दिया गया था, ताकि उनमें क्या हो जाए, आपको अच्छे से क्लियर हो जाए, दिक्कत ना आए आगे। कि अभी अभिक्रिया की आणविकता में आपका द्रव्यानुपाती नियम लग रहा है और जो आपके पास में क्या है, आपके पास में क्या है जो, ठीक है, जो क्या है आपके पास में अभिक्रिया की कोटि है, उसमें आपका क्या लग रहा है, वेग नियम लग रहा है। क्लियर है वैसे भी कोई इतनी बात, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्या करोगे, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। अभी आपके पास में क्या है, अभिक्रिया की आणविकता। अभी हम कोटि का एग्जांपल भी देखेंगे आपके पास में, ठीक है, इसका भी ले लो, ठीक है। अब हम यहाँ पे एक एग्जाम्पल देख लेते हैं आपके पास में, ठीक है। उसमें हम अभिक्रिया की आणविकता भी निकालेंगे और कोटि भी निकालेंगे, ठीक है, क्लियर है। चलो भाई एग्जाम्पल में लिखो, वही लिख लेना आपके पास में कि जो आपका N1, N2, N3 है वो क्या हो जाएगी, अभिक्रिया की आणविकता हो जाएगी, और जो PQR है वो क्या हो जाएगी आपके पास में, अभिक्रिया की कोटि हो जाएगी। ये दोनों भी लिख देना, ठीक है। यहाँ पे स्पेस में, स्पेस थोड़ा कम था तो चलो भाई इधर लिख देती हूँ ना मैं, ठीक है, इधर लिख देंगे हम। तो आपके पास में क्या है, पहले हम एक यहाँ पे एक इक्वेशन लिखते हैं। इक्वेशन हो गई आपके पास में N1 A plus N two B plus आपके पास में एन थ्री सी, ठीक है। ये क्या हो जाएगा आपके पास में प्रोडक्ट। दूसरी रिएक्शन लिखी मैंने आपके पास में यहाँ पे पी ए प्लस आपके पास में Q B plus R C. तो यहाँ पे आपके पास में जो एन वन है, अगर आप इसे किस किस तरीके से लिखोगे, रेट समानुपाती, तो ये आ जाएगा आपके पास में ए की पावर एन डॉट बी की power N two dot C की पावर एन थ्री, ठीक है। एज इट इज इसको भी लिखोगे रेट समानुपाती ए की पावर पी डॉट बी की पावर क्यू डॉट सी की पावर आर, ठीक है। तो आप यहाँ पे लिखोगे जो आपका N one, N two, N three है, ये क्या है आपके पास में आणविकता, क्या है आपके पास में आणविकता। और जो आपके पास में यहाँ पे P comma Q comma R, ये क्या है कोटि, अभिक्रिया की कोटि और अभिक्रिया की आणविकता लिख देना भाई। क्लियर है सभी को इतनी बात, ठीक है। यहाँ पे आप क्या लिखा ना, ये प्लस आएगा, है ना, क्योंकि उनके योग को लिखते हैं ना, योग आता है, है ना। तो यहाँ पे N one, N two, N three क्या हो जाएगी, आणविकता हो जाएगी, और पी क्यू आर आपकी क्या हो जाएगी, कोटि हो जाएगी। दोनों का मान सेम भी आ सकता है, नहीं भी आ सकता। एग्जाम्पल में हम देखेंगे, दो एग्जाम्पल देखेंगे उसके, उसमें समझ जाओगे, एक में समान आ रही है, एक में असमान आ रही है ना। फिलहाल इतनी बात आई समझ में आपको, चलो आगे बढ़ते हैं।
यहाँ पे हम एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, एग्जाम्पल लेते हैं हम, एक लेते हैं हम H2 और हाइड्रोजन और क्लोरीन का ले लेते हैं ना। किसका एग्जाम्पल ले लेते हैं, एक लिया मैंने यहाँ पे आपके पास में H2 plus Cl2, ये हो जाता है आपके पास में 2HCl, ठीक है। क्या आ जाएगा आपके पास में 2HCl आ जाएगा। क्लियर है भाई सभी को इतनी बात। अब यहाँ पे आपके पास में, ठीक है, यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, या आप इसको क्या लिख सकते हो वन अपॉइंट टू, क्या लिख सकते हो आप यहाँ पे आपके पास में वन अपॉइंट टू एच लिख देना, और यहाँ पे भी वन अपॉइंट टू सी एल, छोड़ो उसको तो फिलहाल हम छोड़ देते हैं ना। आपने केवल इतना लिखना है H two plus C L two, आपका क्या हो रहा है गिब्स आपका टू एच सी एल हो रहा है ना। अब हम यहाँ पे देखते हैं, इसको हम पहले चेंज करते हैं, किसमें चेंज करोगे आप, मैंने लिखा यहाँ पे रेट, ठीक है, उसके बाद समानुपाती, फिर क्या हो जाएगा आपके पास में यहाँ पे ये हो जाएगा एच टू, ठीक है, इसकी पावर कितनी हो जाएगी आपके पास में वन, है ना, इसकी पावर कितनी हो जाएगी वन। देखो आणविकता की जो कोटि है, सॉरी आपके पास में जो अभिक्रिया की आणविकता है उसे तो आप सिंपल लिख सकते हो, क्या लिखोगे आप वन प्लस वन, है ना, सिंपल लिख देना, उसमें आप ये लिखने की जरूरत नहीं है आपके पास में, या आप अगर द्रव्यानुपाती नियम भी लगा रहे हो तो उसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन अगर आपका मन करे, आपको थोड़ा सा ज्यादा लिखने का मन कर रहा है तो आप लिख लेना, नहीं तो आप सिंपल क्या लिखोगे यहाँ पे आपके पास में अभिक्रिया की आणविकता, और उसके बाद आप क्या लिख दोगे one plus one equals to two, अभिक्रिया की आणविकता इक्वल्स टू टू हो जाएगी, किसकी, ये हो जाएगी टू एच सी एल की, है ना, एच सी एल की। दूसरी चीज अगर हम यहाँ पे आपके पास में अभिक्रिया की कोटि के लिए करते हैं तो यहाँ पे हमने क्या निकालना है, वेग नियम से निकालना है। वेग नियम से आपने क्या करना है, यहाँ पे इसको निकालना है, है ना। तो वेग नियम से ये आपके पास में यहाँ पे वन नहीं आएगा फिर, है ना। फिर आपके पास में वेग नियम से क्या आ जाएगा कि जो आप यहाँ पे देखोगे, आपके पास में अगर आप यहाँ पे देखोगे तो जो H2 है इसके क्या आपके प्रायोगिक मान के घातांकों के यहाँ पे आपको वैल्यू दिखाई दे रही है, नहीं दिखाई दे रही है। केवल यहाँ पे क्या है, सैद्धांतिक मान है। सैद्धांतिक मान में भी हम क्या बोल सकते हैं कि अगर हम आणविकता देखते हैं तो आणविकता में हमें हमें हमने क्या पढ़ा था कि अभिकारकों के मॉलिक्यूल की संख्या को हम क्या करते हैं, काउंट करते हैं यहाँ पे कि कितने अभिकारक हैं, है ना, और उनके मॉलिक्यूल की संख्या कितनी है। जैसे अगर आपने देखा होगा हमने एन एच थ्री में करा था तो वहां पे आपके पास में हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल की संख्या एक थी और जो आपका क्या था क्लोरीन था उसके मॉलिक्यूल, सॉरी जो आपके पास में नाइट्रोजन था एन एच थ्री लिया था ना आपके पास में, तो हाइड्रोजन कितना था एक था और एन कितना था आपके पास में तीन था, है ना। क्लियर है भाई सभी को। तो यहाँ पे आपके पास में क्या है, H2 है और Cl है। तो यहाँ पे इसके प्रायोगिक मान में आप H2 की अभिक्रिया के जो अगर वेग नियम से निकोगे तो ये कितना आ जाएगा आपके पास में जीरो आ जाएगा, और डॉट क्लोरीन में भी कितना आ जाएगा, ये जीरो आ जाएगा। कितना आएगा आपके पास में, क्लोरीन में भी कितना आ जाएगा, ये जीरो आ जाएगा, है ना। यहाँ पे भी क्या हो जाएगा आपके पास में, जो हाइड्रोजन के प्रायोगिक मान की संख्या है वो भी यहाँ पे जीरो है, और जो क्लोरीन के प्रायोगिक मान की संख्या है वो भी यहाँ पे क्या है आपके पास में जीरो है। ये किससे है, वेग नियम से, ठीक है। यहाँ पे लिख लेना आप वेग नियम से, वेग नियम।
वेग नियम से, ठीक है। क्या लिखोगे आप यहाँ पे, वेग नियम से। क्लियर है भाई सभी को इतनी बात, ठीक है। अब यहाँ पे आपके पास में हम इसकी आणविकता देखते हैं, तो यहाँ पे लिख लेना आणविकता क्या हो जाएगी आपके पास में, इसके आणविकता कितनी हो जाएगी, ये हो जाएगी आपके पास में वन प्लस वन, तो ये हो जाएगी टू, ठीक है। और अगर हम बात करें कोटि की, किसकी बात करते हैं, अगर हम कोटि की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे आपके पास में क्या हो जाएगा, कोटि कितनी है इसकी, जीरो है। कितनी है कोटि, सिंपल सा दिखाई दे रहा है, कोटि कितनी दिखाई दे रही है आपको यहाँ पे, जीरो दिखाई दे रही है। तो आणविकता निकल गया। देखो यहाँ पे आपके पास में वैल्यू समान भी नहीं आ रही ना, जैसे आपने पहले देखा था कि वेग नियम से और द्रव्यानुपाती नियम है उनमें आपके पास में दोनों की वैल्यू सेम आती है, लेकिन जरूरी नहीं है कि हर बार सेम ही आए, अलग भी आ सकते हैं। तो फिलहाल ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। आणविकता को किस प्रकार से निकालते हैं कि जो अभिकारक में मॉलिक्यूल की संख्या है उन वो क्या हो जाता है आपके पास में आणविकता हो जाती है, और कोटि किससे निकालते हैं हम, वेग नियम से निकालते हैं। क्लियर है? या आप द्रव्यानुपाती नियम अनुसार भी आणविकता निकाल सकते हो। क्लियर है भाई सभी को इतनी बात, ठीक है। एक और देखते हैं हम एग्जाम्पल यहाँ पे आपके पास में दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं हम। दूसरा लिया मैंने आपके पास में H two plus B R two, ठीक है। दूसरा क्या लिया मैंने आपके पास में यहाँ पे H two B R two, और यहाँ पे आपके पास में गिफ्ट क्या हो जाएगा आपको, ये हो जाएगा टू एच बी आर, है ना। क्या हो जाएगा आपके पास में, ये हो जाएगा two H B R, hydrogen bromide. Clear है भाई। अब हम क्या निकालेंगे, वेग नियम से निकालेंगे। तो आपके पास में क्या लिखोगे, वेग नियम से, वेग नियम से। तो यहाँ पे आपके पास में क्या आ जाएगा, रेट, ठीक है। यहाँ पे अगर आप चाहो तो समानुपाती का सिंबल हटा सकते हो, और वहां पे इक्वल टू में आप क्या लगा देना, के लगा देना, कांस्टेंट लगा देना, ठीक है। वो क्या हो जाएगा, वेग नियतांक हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास में क्या हो गया, रेट और समानुपाती, ये क्या हो गया एच टू, ठीक है, ये जीरो है ना। एच टू में आपके पास में <coughs> क्या आ जाएगा आपका, यहाँ पे आपके पास में क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, ठीक है। और जो आपका ब्रोमीन है, ब्रोमाइड है, ये क्या आ जाएगा आपके पास में, इसकी जो आप क्या बोल सकते हो यहाँ पे क्या हो जाएगा, जो यहाँ पे आपके पास में जो ब्रोमीन है इसका क्या होता है, जो अगर हम इसे वेग नियम से लिखते हैं तो ये आ जाएगा आपके पास में बी are to, है ना। और यहाँ पे इसकी जो पावर होती है ये होती है वन अपॉन टू। कितनी होती है आपके पास में, वन अपॉन टू होती है। क्लियर है भाई सभी को इतनी बात कि आपके पास में जो हाइड्रोजन है ये कितना आ जाएगा आपके पास में, जीरो हो जाएगा, और जो आपके पास में क्या है ब्रोमीन है ये कितना आ जाएगा आपके पास में, वन अपॉन टू आ जाएगा भाई। और यहाँ पे आपके पास में ना जो ये एच है ये जीरो नहीं आएगा, कि क्या आएगा आपके पास में यहाँ पे बी are to में इसकी जो अब वेग नियम से यहाँ पे आपके पास में जब बी आर बी आर के साथ में मतलब ब्रोमीन के साथ में रिएक्शन करेगा तब यहाँ पे क्या आ जाएगा, ये वन आ जाएगा, ठीक है। वेग नियम में क्या आ जाएगा, ये वन आ जाएगा, जीरो नहीं आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा आपके पास में, अब हमने क्या निकालनी, इसकी पहले आणविकता निकालते हैं, ठीक है। पहले हम क्या निकालते हैं, आणविकता निकालते हैं।
तो आण्विकता आपको पता है किससे निकाली जाती है कि आपके पास में जो अभिकारक होते हैं उनके मॉलिक्यूल की संख्या को हम क्या करते हैं, काउंट करते हैं या उनका योग करते हैं। तो कितना है, वन प्लस वन, तो टू हो जाएगा। अब हम इसकी कोटि निकालते हैं, अब हम इसकी कोटि निकालते हैं। तो कोटि कितना है आपके पास में, one plus one upon two, तो क्या होगा ये आपके पास में थ्री अपॉन टू, या आप इसको क्या लिख सकते हो, वन पॉइंट फाइव भी लिख सकते हो। क्लियर है बस सभी को इतनी बात। यहाँ पे आपके पास में क्या था कि आपके जो हाइड्रोजन है इसे वेग नियमानुसार हम इस प्रकार से लिखते हैं एच टू और इसकी पावर में क्या आ जाएगी, वन आ जाएगी, किसमें, इसके प्रायोगिक मान में, है ना। ये क्या है आपके पास में प्रायोगिक मान है, ऐसे मत बोलना कि यहाँ पे आपके ने वन और वन अपॉइंट टू कहाँ से लिया, ये क्या है प्रायोगिक मान है जो क्या होते हैं चेंज होते रहते हैं। अब तो आपको समझ में आ गया ना प्रायोगिक मान। देखो आप यहाँ पे देखो जो H2 है यहाँ पे इसकी प्रायोगिक मान क्या थी, Cl के साथ में जीरो थी। अब यहाँ पे क्या हुआ, चेंज हो गई ना, वन आ गया है ना। तो यहाँ पे क्या हो गया, ये one plus one upon two हो गया और ये क्या आ जाएगा आपके पास में three upon two, one upon one point five, ये क्या हो जाएगी इसकी कोटि हो जाएगी। क्लियर है भाई सभी को इतनी बात। थोड़ा सा आगे देखते हैं, आगे क्या है हमारे पास में, आणविकता तथा कोटि में अंतर। इंपॉर्टेंट है, दो नंबर में पूछा जाता है लगभग एक दो, मतलब ये ऐसा होता है अल्टरनेट में चलता है ये, है ना। जैसे पिछले साल पूछ लिया तो इस साल नहीं पूछेगा, नेक्स्ट ईयर जरूर पूछेगा, ऐसा होता है ये, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है भाई। तो यहाँ पे क्या है कि आपके पास में ध्यान से पढ़ लेना, ठीक है, और नोट भी कर लेना। आणविकता का मान अभिक्रिया में उपस्थित अभिकारकों की अणुओं की संख्या को व्यक्त करता है, है ना। क्या है यहाँ पे आपके पास में कि जो आणविकता का मान है वो क्या करता है आपके पास में, अभिक्रिया में उपस्थित अभिकारकों की अणुओं की संख्या को क्या करता है, व्यक्त करता है। जैसे आपने एच टू सी एल में देखा होगा, बी आर टू में, H two B R two में देखा होगा, या ए जी आपके पास में क्या था, A G N O three plus N A C L में देखा होगा। दूसरा क्या है कि आणविकता सैद्धांतिक मान को व्यक्त करता है। अभी हमने पढ़ा था ना कि आपके पास में जो आणविकता है वो किसको करता है, सैद्धांतिक मान को व्यक्त करता है। तीसरा क्या है, आणविकता का मान शून्य नहीं हो सकता कभी, है ना। आणविकता का मान कभी शून्य नहीं हो सकता। शून्य कैसे होगा भाई, क्योंकि देखो कुछ ना कुछ अभिकारक तो रहेगा ही रहेगा, उसमें रहेगा ना, चाहे आप कोई से भी रिएक्शन कर लो, कुछ ना कुछ अभिकारक तो रहेगा। और उनको तो भाई ऐसा तो है नहीं कि जीरो अभिकारक होंगे तो प्रोडक्ट कहाँ मिलेगा, रिएक्शन ही नहीं होगी, तो ये तो पॉसिबल ही नहीं है कि आणविकता का मान शून्य हो जाए। लेकिन आपने अभी देखा होगा एच टू सी एल में आपके पास में जो कोटि था उसका मान क्या था, शून्य आ रहा था। इसका मतलब कोटि शून्य हो सकती है। यह वेग नियम में अभिकारक मोलर सांद्रण के घातांकों के वेग योग को व्यक्त करता है। क्या है आपके पास में कि वेग नियम में अभिकारक मोलर सांद्रण के घातांक के प्रायोगिक मान के योग को व्यक्त करता है, या आप सिंपल लिख देना सांद्रण के घातांक के योग को व्यक्त करता है। दूसरा क्या है, जो कोटि है ये क्या करता है आपके पास में प्रायोगिक मान को व्यक्त करता है, और जो कोटि है वो शून्य भी हो सकती है आपके पास में। क्लियर है वैसे सभी को इतनी बात, है ना। ज्यादा टफ कुछ था नहीं, ये हमने पढ़ लिया था, दोनों चीज ही पढ़ ली थी। बस देखो क्या होता है ना, अगर आपने एक, एक क्वेश्चन को या एक टॉपिक को अच्छे से पढ़ लिया है ना, जैसे आपने आणविकता और कोटि को पढ़ लिया, अब उससे कुछ भी क्वेश्चन पूछे है ना। चाहे उसमें अंतर पूछ ले, चाहे वो डेफिनेशन पूछ ले, चाहे बोले कि इसको समझाइए, स्पष्ट कीजिए, निम्न निम्नलिखित शब्दों को समझाइए कि और उदाहरण सहित एग्जाम्पल दीजिए, सॉरी उदाहरण सहित समझाइए, है ना। तो क्या हो जाएगा आपके पास में, अगर आपने पढ़ा है कि आण्विकता क्या होती है, तो आण्विकता क्या होती है, अभिकारकों के क्या होती है आपके पास में मॉलिक्यूल की संख्या को क्या करता है, ये व्यक्त करता है, अभिकारकों अभिकारक के अणुओं की संख्या को क्या करता है, व्यक्त करता है। दूसरा यहाँ पे कोटि में क्या था कि ये क्या होता है आपके पास में, वेग नियम में अभिकारक मोलर सांद्रण के घातांक के योग को व्यक्त करता है। दूसरी चीज यहाँ पे क्या थी, सैद्धांतिक मान है, कौन सा, आण्विकता, और यहाँ पे प्रायोगिक मान है। तीसरा ये कभी शून्य नहीं हो सकता, लेकिन कोटि शून्य हो सकती है। ये सब तो अब हमने अभी पढ़ लिया, बस वही लिखा है, कुछ ज्यादा टफ था नहीं, है ना। आगे देखते हैं कि रासायनिक अभिक्रिया के वेग को परिभाषा तथा उसके गुण लिखे। क्या है आपके पास में, क्या आपके पास में क्या है, रासायनिक अभिक्रिया के वेग नियतांक की परिभाषा तथा गुण लिखिए। परिभाषा भी हम देख लेते हैं, पहले थोड़ा सा हम यहाँ पे इसको समझ लेते हैं क्या है आपके पास में, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास में क्या है कि जो रासायनिक अभिक्रिया है, चलो भाई पहले हम इसको देखते हैं क्या है आपके पास में रासायनिक अभिक्रिया के वेग नियतांक। अभी हमने क्या पढ़ा था आपके पास में, जो रासायनिक अभिक्रिया होती है, है ना, क्या होती है जो रासायनिक अभिक्रिया होती है, पहले हम इसमें रेट की तरफ लिखेंगे। क्या लिखोगे आप, देखो सिंपल सी बात है, हम लिखेंगे रेट समानुपाती। चलो पहले हम एक इक्वेशन बना लेते हैं कि इक्वेशन है हमारे पास में। तो इक्वेशन है आपके पास में पी ए प्लस आपके पास में क्या है क्यू बी प्लस सी, यहाँ पे क्या हो गया आर, या आप इसको क्या लिखना आर सी लिख देना, ठीक है। क्या लिखोगे आर सी, गिव्स आपको क्या प्राप्त हो रहा है यहाँ पे, प्रोडक्ट प्राप्त हो रहा है, ठीक है। क्या प्राप्त हो रहा है, प्रोडक्ट। अगर हम इसे किसमें लिखेंगे, वेग नियमानुसार लिखेंगे, तो वेग नियमानुसार किस प्रकार से लिखेंगे हम, वेग नियमानुसार, तो ये किस प्रकार से लिखोगे, देखो क्या है, रेट समानुपाती होता है आपके पास में, है ना, जो रेट है या जो दर है, तो लिख लो आप यहाँ पे क्या लिखोगे, रेट समानुपाती किसके होगा आपके पास में, देखो ए, ठीक, ए की पावर क्या आ जाएगी यहाँ पे पी डॉट बी की पावर क्यू डॉट यहाँ पे आपके पास में क्या आ जाएगा सी की पावर आर. अब हमने क्या हटाना है, यहाँ से समानुपाती का सिंबल हटाना है, हमने क्या हटाना है यहाँ पे आपसे समानुपाती का सिंबल हटाना है, तो आप लिख देना rate equals to K A P dot as it is लिख दो, बस क्या हटाया, समानुपाती का सिंबल हटाया और क्या आ गया आपके पास में इक्वल्स टू और एक नियतांक आ गया। क्लियर है भाई सभी को इतनी बात? क्या है यहाँ पे आपके पास में वेग नियमानुसार रेट करा, रेट का समानुपाती होता है आपके पास में जो आपका अभिकारकों के मोलर सांद्रण के, अभिकारकों के क्या होते हैं यहाँ पे आपके पास में मोलर सांद्रण के घातांकों का प्रायोगिक मान के क्या होता है, दर क्या होती है, समानुपाती होती है। क्लियर है भाई सभी को इतनी बात? और यहाँ पे समानुपाती का सिंबल हटाया है ना, तो यहाँ पे एक कांस्टेंट लग गया, कांस्टेंट क्या आ गया, के आ गया। यही आपके पास में क्या है, वेग नियतांक है। पढ़ते हैं हम यहाँ पे क्या है आपके पास में, कि स्थिर ताप पर किसी रासायनिक अभिक्रिया के वेग नियतांक अभिक्रिया के वेग के बराबर होता है, है ना। क्या है आपके पास में कि स्थिर ताप पर किसी रासायनिक अभिक्रिया के वेग नियतांक अभिक्रिया के वेग के बराबर होगा। जितना वेग होगा अभिक्रिया का वेग होगा उतना ही वेग नियतांक होगा। जबकि मोल अभिकारकों का जो मोलर सांद्रण हो वो क्या होना चाहिए, एकांक हो। क्लियर है भाई सभी को इतनी बात? क्या है आपके पास में कि स्थिर ताप पर किसी रासायनिक अभिक्रिया के वेग नियतांक अभिक्रिया के वेग के बराबर होता है। दूसरा यहाँ पे आपके पास में क्या है कि जबकि जबकि आपके पास में यहाँ पे क्या है, जो मोलर सांद्रण होता है वो क्या है आपके पास में, वो एकांक होना चाहिए। ठीक है, तो आप यहाँ पे लिखना कि आपका जो के है वो क्या है, वेग स्थिरांक, या आप किसको क्या बोल सकते हो, वेग स्थिरांक या वेग नियतांक भी आप क्या बोल सकते हो, इसको बोल सकते हो। क्लियर है भाई सभी को इतनी बात? अगर हम इसकी यूनिट की बात करें आपके पास में कि इसकी यूनिट क्या होती है, तो अगर आप लिखोगे तो यहाँ पे लिखना आप रेट, ठीक है, रेट इक्वल्स टू आपके पास में क्या हो गया ए, और यहाँ पे आपके पास में हो गया के, है ना, यही तो है। ठीक है, या आप के को आगे लिख देना, आगे पीछे कहाँ कहीं भी लिख, कहीं पे भी आप लिख सकते हो तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, है ना। ए क्या हो गया आपके पास में, अभिकारक हो गया। अब इसको हमने क्या निकालना है, के की यूनिट निकालनी है, तो क्या हो जाएगा रेट अपॉन ए, ठीक है, ये हो जाएगा आपके पास में। अब आपके पास में जो रेट होता है इसकी यूनिट क्या होती है, याद आ रहा है, मोल लीटर इनवर्स, और यहाँ पे आपके पास में क्या हो गया सेकंड इनवर्स। अगर जो रेट की होती है वो क्या होती है आपके पास में, मोल और लीटर इनवर्स, ठीक है, यही तो होती है, है ना, यही होती है ना आपके पास में। आप देखो यहाँ से क्या हो जाएगा आपके पास में, ये मोल लीटर से ये मोल लीटर क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, और जो के है आपके पास में इसकी जो यूनिट हो जाएगी वो क्या हो जाएगी आपके पास में, सेकंड इनवर्स। इंपॉर्टेंट है भाई, ठीक है, एक नंबर में एमसीक्यू में पूछ सकता है कि जो वेग स्थिरांक है उसकी यूनिट क्या होती है, तो क्या होती है, सेकंड इनवर्स क्या होती है, वेग स्थिरांक की यूनिट होती है। क्लियर हुई सभी को इतनी बात? थोड़ा सा आगे देखते हैं हम, आगे क्या है इसमें। अब है यहाँ पे आपके पास में कि वेग नियतांक की विशेषताएं क्या है, है ना, क्या आपके पास में जो वेग नियतांक है इसकी विशेषता क्या है, तो क्या है, किसी रासायनिक अभिक्रिया के वेग नियतांक अभिक्रिया के वेग पर निर्भर करता है। जितना क्या करेगा यहाँ पे, जितना वेग, अगर जैसे वेग आपके पास में अभिक्रिया का जो वेग है वो बढ़ेगा तो नियतांक भी बढ़ेगा, है ना, क्योंकि ये दोनों ही क्या होते हैं, बराबर होते हैं। अभी तो हमने पढ़ा, ज्यादा टफ तो कुछ था नहीं, है ना। वेग नियतांक का मान अभिकारकों के प्रारंभिक सांद्रण पर निर्भर नहीं करता कि जो आपके पास में स्टार्टिंग में जो उनकी वैल्यू थी, उनकी सांद्रण था जो, है ना। भिन्न भिन्न रासायनिक अभिक्रिया के लिए वेग नियतांक और इसके मात्रक भी क्या होते हैं, भिन्न भिन्न होते हैं। अभी हमने मात्रक पढ़ा ना, क्या था वो, किसके लिए था, केवल किसके लिए था, एक आपके पास में एक अभिकारक के लिए था, क्या था, सेकंड इनवर्स था। लेकिन यहाँ पे क्या बोला गया है कि जो आपके पास में भिन्न भिन्न रासायनिक अभिक्रिया के लिए आपके पास में जो नियतांक है, वेग नियतांक, वो भी क्या होते हैं, उसके जो मात्रक होते हैं वो भी क्या हो जाता है आपके पास में भिन्न भिन्न हो जाता है। क्लियर हुई भाई सभी को इतनी बात आपके पास में, ठीक है।
अब यहाँ पे देखो ज्यादा टफ तो कुछ था नहीं यहाँ पे, इसमें इजी था, है ना। अब आप यहाँ पे क्या लिख सकते हो, लिखने का तो कुछ था, था नहीं यहाँ पे, ठीक है। तो बस ये याद रखना आपके पास में कि वेग नियतांक, अच्छा डेफिनेशन में पूछेगा तो डेफिनेशन आपको क्या लिखोगे आप, डेफिनेशन में लिख देना, क्या लिखोगे कि स्थिर ताप पर किसी रासायनिक अभिक्रिया में, है ना, ये तो खैर वेग नियतांक आपको क्या दे रखा है यहाँ पे, आ, लिख रखा है कि वेग नियतांक अभिक्रिया के वेग के बराबर होता है, डेफिनेशन तो नहीं बोलेंगे हम, ठीक है। डेफिनेशन वैसे मुझे लगता नहीं आएगी, लेकिन आएगी तो आप लिख देना, ठीक है। क्या लिखोगे आप कि आपके पास में स्थिर ताप पर कि टेम्परेचर क्या है आपके पास में, कांस्टेंट है। अब हमने क्या करा है यहाँ पे, एक समानुपाती का सिंबल तो हटाया, समान के कांस्टेंट कब आया, जब हमने समानुपाती हटाया, है ना। तो समानुपाती का सिंबल हटाने की वजह से यहाँ पे आपके पास में क्या आया, कांस्टेंट आया। तो डेफिनेशन में आप थोड़ा सा बनाने की कोशिश कर लेना इसमें, बाकी इसमें था नहीं कुछ इंपॉर्टेंट। क्या है इसमें आपका कांस्टेंट के क्या होता है, वेग स्थिरांक होता है, इसकी यूनिट इंपॉर्टेंट है। दूसरी चीज इसमें विशेषता इंपॉर्टेंट है। बाकी जो आज की क्लास है इसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो है आणविकता और कोटि, सबसे ज्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट जिसे हम बोल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इसको भी पढ़ लेना एक बार, हम क्विक रिविजन कर लेते हैं फटाफट से, है ना, देख लेते हैं थोड़ा बहुत जल्दी से स्पीड में देख लेते हैं। अब यहाँ पे आपके पास में क्या है, द्रव्यानुपाती नियम है। तो ये हमने कल पढ़ लिया था आपके पास में कि क्या होता है कि जो आपके पास में N1, N2 और N3 होती है, ये क्या होते हैं, घातांकों के सैद्धांतिक मान होते हैं, ठीक है। क्या होता है आपके पास में, ये घातांकों के सैद्धांतिक मान होते हैं, ठीक है। क्या होते हैं, घातांकों के सैद्धांतिक। अच्छे से लिख लेना भाई, ठीक है। कभी कभार ऐसा होता है मेरी राइटिंग ना आए समझ में, है ना, तो जैसे मैं बोलती हूँ ना तब लिख लिया करो तो ज्यादा अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। ऐसे में हो सकता है कभी कभार नहीं आए समझ में, मैं मान सकती हूँ मैं, ठीक है, इतनी अच्छी राइटिंग भी नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास में N1, N2 और N3 क्या है, घातांकों के क्या है सिद्धांत, या आप क्या लिख सकते हो, अभिकारकों के मोलर सांद्रण के घातांकों के सैद्धांतिक मान। दूसरा आपके पास में जो PQR है ये क्या था आपके पास में, अभिकारकों के मोलर सांद्रण के घातांकों के प्रायोगिक मान थे। क्लियर है भाई सभी को। आगे हमने क्या पढ़ा था आपके पास में, अभिक्रिया की आणविकता क्या होती है या किसे कहते हैं, तो क्या होती है, किसी रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले कुल अभिकारकों की संख्या, है ना, कुल अभिकारकों के अणुओं की संख्या उस अभिक्रिया की या उस रासायनिक अभिक्रिया की क्या कहलाती है, आणविकता कहलाती है। क्लियर है। क्या था आपके पास में, मैंने यहाँ पे समझाया था कि अगर हम इसकी आणविकता निकालेंगे, अभिक्रिया की आणविकता, तो क्या होगी, जो आपके पास में अभिकारक है इनके अणुओं की संख्या क्या हो जाएगी, यहाँ पे इसकी आणविकता हो जाएगी। क्लियर है भाई सभी को इतनी बात, ठीक है। दूसरी चीज आपके पास में जो आणविकता होती है सैद्धांतिक मान होती है, ठीक है। तीसरा क्या था, अभिक्रिया की कोटि क्या होती है, किसी रासायनिक अभिक्रिया में वेग नियम में अभिकारकों के मोलर सांद्रण के घातांकों के योग को उस अभिक्रिया की क्या कहते हैं, कोटि कहते हैं। क्लियर है बस सभी को। आगे क्या था आपके पास में, ये हमने एग्जांपल देखे थे, इसमें हमने क्या निकाले थे आपके पास में, अभिक्रिया की आणविकता और कोटि निकाली थी, ठीक है। क्लियर है।
इंपॉर्टेंट है आणविकता और दूसरा यहाँ पे कोटि में अंतर। तो यहाँ पे आणविकता का मान अभिक्रिया में उपस्थित अभिकारकों के अणुओं की संख्या पे को व्यक्त करता है, आणविकता सैद्धांतिक मान को व्यक्त करता है। आणविकता का मान शून्य नहीं हो सकता कभी, पॉसिबल ही नहीं है कि आणविकता शून्य हो जाए। यह वेग कोटि में क्या था आपके पास में, यह वेग में, ठीक है, क्या है आपके पास में, यह वेग में अभिकारक मोलर, अभिकारक के मोलर सांद्रण के घातांकों के योग पर क्या करता है, इनको व्यक्त करता है, या हम क्या बोल सकते हैं इसको निर्भर करता है, या घातांकों के योग के बराबर होता है। क्लियर है सभी को? कोटि का प्रायोगिक मान होता है, है ना। कोटि में क्या होता है आपके पास में, जो ये क्या करता है, प्रायोगिक मान को क्या करता है, व्यक्त करता है। और इसकी जो कोटि है वो क्या हो सकती है, किसी भी रासायनिक अभिक्रिया की कोटि का मान शून्य हो सकता है। क्लियर है सभी को इतनी बात? आगे क्या था इसमें आपके पास में, ये हमने कुछ यहाँ पे आपके पास में वेग स्थिरांक दिखा पढ़ा था आपके पास में। वेग नियतांक क्या होता है कि यहाँ पे आपके पास में क्या होता है कि जो कांस्टेंट समानुपाती होता है वेग नियमानुसार आपके पास में यहाँ पे समानुपाती का सिंबल को हम हटाते हैं तब यहाँ पे इक्वल और कांस्टेंट लगता है। तो ये कांस्टेंट आपके पास में से क्या बोलते हैं, इसे ही हम क्या बोलते हैं, वेग स्थिरांक या वेग नियतांक बोलते हैं। इसकी यूनिट भी हमने निकाली थी आपके पास में कि रेट आपके पास में क्या हो गया, के इंटू आपका क्या हो गया यहाँ पे ए। ए क्या था आपके पास में, ए क्या था यहाँ पे आपके पास में, अभिकारक था, है ना। फिर आपके पास में हमने के निकालना था तो क्या हो जाएगा, रेट, और ये अभिकारक मल्टीप्लाई में था तो डिवाइड में चला जाएगा, ठीक है। रेट की जो यूनिट होती है ये हमने पढ़, अ, कल की क्लास में पढ़ी थी, तो क्या होती है, mole litre inverse second inverse और अपॉन में ए की, ए की क्या हो गया, मोल लीटर इनवर्स, ठीक है। तो यहाँ पे केवल सेकंड इनवर्स बच गया, तो यूनिट क्या हो गया यहाँ पे आपके पास में के की सेकंड इनवर्स हो गई। दूसरी इसकी विशेषता क्या है, जो वेग नियतांक है, तो किसी रासायनिक अभिक्रिया के वेग नियतांक अभिक्रिया के वेग पर क्या करता है, ये निर्भर करता है। दूसरी चीज यहाँ पे क्या है, वेग नियतांक का मान अभिकारक के प्रारंभिक सांद्रण पर निर्भर नहीं करता है। तीसरी क्या है, भिन्न भिन्न रासायनिक अभिक्रियाओं के लिए जो वेग नियतांक है ये क्या हो सकता है, उसका जो मात्रक है वो भी क्या होगा, भिन्न भिन्न होगा। क्लियर है भाई सभी को इतनी बात, ठीक है। और आणविकता और कोटि को अच्छे से पढ़ लेना, अच्छे से नोट कर लेना, अच्छे से दिमाग में छाप लेना, इंपॉर्टेंट है भाई आणविकता और कोटि। कल भी, कल की क्लास भी इंपॉर्टेंट रहेगी क्योंकि यहाँ पे आपके पास में ये क्वेश्चन यहाँ से जरूर पूछेगा, ठीक है। क्या क्या है इसमें आपके पास में, प्रथम कोट, रासायनिक अभिक्रिया की प्रथम कोटि, द्वितीय कोटि, शून्य कोटि और इसका प्रभाजी आपके पास में प्रभाजी कोटि भी है। इंपॉर्टेंट है, कल की क्लास को ज्वाइन करना बिल्कुल मत भूलना, इंपॉर्टेंट है भाई, बार बार रिपीट कर रही हूँ, आज की क्लास में इंपॉर्टेंट ही, आणविकता और कोटि इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट है। एक दो साल अगर ना भी आए तो नेक्स्ट ईयर जरूर पूछेगा ये, मतलब ऐसा होता है ये अल्टरनेट ईयर में लगभग लगभग पूछता ही है, नहीं तो ये आपके पास में क्या किसमें पूछ जाएगा, पूछेगा ये आपके पास में एमसीक्यू में भी पूछ सकता है आपके पास में कि क्या कभी आणविकता का मान शून्य हो सकता है या कोटि का मान शून्य हो सकता है, इस प्रकार से आपको पूछ सकता है, ठीक है। तो अच्छे से क्या कर लेना, नोट कर लेना, दिमाग में भी छाप लेना, अच्छे से अपने माइंड में भी छाप लेना, है ना। तो आज के लिए फिलहाल हम इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट डे और मिलेंगे हम किसके साथ में, अभिक्रियाओं की कोटियों के साथ में। तो धन्यवाद।